हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Abhishek है। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं भी आप ही की तरह प्लांट लवर हूँ और प्लांट से रिलेटेड बहुत सारी जानकारियाँ अपने वीडियो के माध्यम से लेकर आता हूँ। आज भी आपके लिए एक जाना पहचाना सा प्लांट जो आप भी जानते होंगे, तो मैं इसको लेकर आया हूँ। इस प्लांट का नाम आप जान ही रहे होंगे। इस प्लांट का नाम है अडेनियम और इस समय इसमें फ्लावर्स और बहुत सारी कलियाँ आई हुई हैं, तो हमने कहा आपसे वीडियो शेयर कर लूँ। जैसा कि मैं आपसे time to time video share करता रहता हूँ। और इसका फ्लावर आप देख ही रहे हैं, डबल पेटल में है, बहुत ही खूबसूरत सा कलर है। और इसमें आप देख ही रहे हैं कि ये एक ये और एक ये और बहुत सारी कलियाँ आई हुई हैं। तो दोस्तों, ये अडेनियम का प्लांट है। ये गर्मियों में काफ़ी फ्लावर देता है और जैसा कि इसे डेजर्ट रोज़ भी कहते हैं, आप जानते होंगे कि ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। बस इसको दो टाइम आप पानी दीजिए और अच्छे तरह से फर्टिलाइज़र दीजिए, ये अच्छे से सर्वाइव करता है और गर्मी में ये भरपूर फ्लावर देगा। इसका फ्लावर बिल्कुल देख ही रहे हैं, एक गुलाब की तरह होता है। इसमें काफ़ी कलर्स आते हैं, तो आप भी अडेनियम को अपने गार्डन में शामिल करिए। इसमें काफ़ी वैरायटीज़ आती हैं। तो घड़ी-घड़ी मैं आपको जो भी मेरे पास अपने मेरे पास वैरायटीज़ हैं तो मैं आपको दिखाता रहूँगा। और जैसा कि मैंने देखा है, देख रहे हैं कि इसमें एक तार बंधा हुआ है। तो तार बांधने का एक रीज़न ये है कि मैंने इसको एक शेप दिया है। पहले ये बिल्कुल जो इसका शेप था वो बिल्कुल आपस में ही जॉइंट हो गया था, तो मैंने कहा इसको जो है तार बांध के मैंने एक बोनसाई की तरह, जैसे बोनसाई आर्ट होती है उसमें जो है तार बार वायर बांध के उसे एक शेप दिया जाता है, वैसे ही मैंने एडेनियम को भी अपने शेप दिया है ताकि ये दिखने में अच्छा लगे और इसकी डंडियाँ बिल्कुल नज़दीक नज़दीक ना होए। तो एक ये बुक जब ये खिले तो चारों तरफ से दिखे, तो मैंने इसको ऐसा शेप देने की कोशिश की है। और दोस्तों इसकी मीडिया मैंने आपको घड़ी-घड़ी बता ही चुका हूँ। तो इसमें हमने यही खंगर यूज़ किया है। खंगर यूज़ करने का कारण आप मैंने वीडियो में आपको शेयर ही किया है, क्योंकि उन्हें मैंने खंगर यूज़ किया है क्योंकि अडेनियम को वेल ड्रेन मीडिया पसंद होती है कि पानी पड़े और अच्छे से ड्रेन हो जाए, कहीं रुके नहीं। क्योंकि मैं अडेनियम को ये अपने टेरिस गार्डन में रखता हूँ, ये प्रॉपर गर्मी में रहता है और जब बरसात का समय आता है तो ऐसी वेल ड्रेन मीडिया होनी चाहिए ताकि पानी पड़े और अच्छे से ड्रेन हो जाए, कहीं पानी रुके नहीं। क्योंकि अधिकतम जो है वेल ड्रेन मीडिया होने ना होने की वजह से ये पौधा मारा जाता है।
बाकी इनकी फर्टिलाइज़र मैं घड़ी घड़ी आप जानते हैं जब मैं इस तरह के आ, मीडिया का यूज़ करता हूँ तो ऐसे में जो है मैं फर्टिलाइज़र जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ करता हूँ, क्योंकि ये जितनी भी इस, इस ये जो मीडिया है इसमें आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र का ही यूज़ करना पड़ेगा। अगर आपको खंगर चाहिए तो आप भी अमेज़ोन में जाकर इसे ऑर्डर कर सकते हैं, तो आप भी ग्रो करके देख सकते हैं कि इसमें कैसा रिज़ल्ट आता है। तो एक बार हमारे फ्लावर्स को फिर देखिए और कलियाँ इनकी देखिए बहुत सारी हैं। और इसके शेप में दिखाता हूँ, मैंने इसको एक शैलो पॉट में ग्रो किया है। तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। Thank you.